जनपद पंचायत रीठी के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायत बरहेटा की ग्राम छोटा बरहेटा में विगत कई वर्षों से कच्ची सड़क से लोगों को आवागमन में असुविधा हो रही है, जिसके स्कूली बच्चे एवं बुजुर्ग व गर्भवती महिलाओं को आने जाने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। शिकायतकर्ता ने जानकारी देते हुए बताया कि कच्ची सड़क होने के कारण बारिश के मौसम में जगह जगह गड्ढों में पानी भर जाते हैं, जिसके चलते यातायात का साधन भी नहीं मिल पाता है, जिससे कई बार गर्भवती महिलाओं को घर में ही प्रसव कराने के लिए विवश होना पड़ता है। यहाँ तक कि, कि कच्ची सड़क से पैदल निकलना ग्रामीणों का दुश्वार हो जाता है, जिसे लेकर ग्राम छोटा बरहेटा की शिकायतकर्ता ने मंगलवार को जनसुनवाई में अपनी समस्या बताई और इस समस्या के समाधान हेतु गुहार लगाई।
क्या नाम है आपका?
चंद्रभान सिंह ग्राम पंचायत बरहेटा से।
कहाँ से आए हैं? क्या समस्या है आपकी?
ग्राम पंचायत छोटा बरहेटा की छोटा बरहेटा की सड़क जो रीठी मार्ग से जुड़ी है उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है जिसकी वजह से आवागमन में समस्या स्कूल के आने जाने में समस्या बच्चों के और एंबुलेंस जैसी समस्याएँ तक बाधित हैं। और उसी विषय में हम हम उन्हें आवेदन देने के लिए आए।
ठीक। विगत कितने वर्षों से ये समस्या जा रही है आपके इस रोड में?
मेरे जानने के अनुसार लगभग जब से रोड बनी है तब से एक दो बार ही मिट्टी उसमें डली है उसके बाद तो कुछ काम नहीं हुआ है। बरसात में तो और अधिक समस्या है। चार से पाँच वर्ष हो गए।
TIME8 MADHYAPRADESH के लिए रीठी से ब्यूरो रिपोर्ट। जनपद पंचायत रीठी के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायत बरहेटा की ग्राम छोटा बरहेटा में विगत कई वर्षों से कच्ची सड़क से लोगों को आवागमन में असुविधा हो रही है, जिसके स्कूली बच्चे एवं बुजुर्ग व गर्भवती महिलाओं को आने जाने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। शिकायतकर्ता ने जानकारी देते हुए बताया कि कच्ची सड़क होने के कारण बारिश के मौसम में जगह जगह गड्ढों में पानी भर जाते हैं, जिसके चलते यातायात का साधन भी नहीं मिल पाता है, जिससे कई बार गर्भवती महिलाओं को घर में ही प्रसव कराने के लिए विवश होना पड़ता है। यहाँ तक कि, कि कच्ची सड़क से पैदल निकलना ग्रामीणों का दुश्वार हो जाता है, जिसे लेकर ग्राम छोटा बरहेटा की शिकायतकर्ता ने मंगलवार को जनसुनवाई में अपनी समस्या बताई और इस समस्या के समाधान हेतु गुहार लगाई।
क्या नाम है आपका?
चंद्रभान सिंह ग्राम पंचायत बरहेटा से।
कहाँ से आए हैं? क्या समस्या है आपकी?
ग्राम पंचायत छोटा बरहेटा की छोटा बरहेटा की सड़क जो रीठी मार्ग से जुड़ी है उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है जिसकी वजह से आवागमन में समस्या स्कूल के आने जाने में समस्या बच्चों के और एंबुलेंस जैसी समस्याएँ तक बाधित हैं। और उसी विषय में हम हम उन्हें आवेदन देने के लिए आए।
ठीक। विगत कितने वर्षों से ये समस्या जा रही है आपके इस रोड में?
मेरे जानने के अनुसार लगभग जब से रोड बनी है तब से एक दो बार ही मिट्टी उसमें डली है उसके बाद तो कुछ काम नहीं हुआ है। बरसात में तो और अधिक समस्या है। चार से पाँच वर्ष हो गए।
TIME8 MADHYAPRADESH के लिए रीठी से ब्यूरो रिपोर्ट।